जैशे महम्मद के प्रमुक और Most Wanted आतंकी मसूद अजहर को लेकर अरिश्चय के बादल अभी छटे नहीं हैं। एक दिन पहले जहां उनके मरने की खबर आ रही थी तो वहीं सोवाग को पाकिस्तान की मीडिया रिपोर्ट में मसूद अजहर के परिवार से जुड़े सूत्र के हवाले से दावा किया गया है कि वह जिन्दा है। पाकिस्तानी न्यूस चैनल की रिपोर्ट के मताबिक आतंकी मसूद अजहर की मौत से जुड़े खबरें गलत है। जैशे मुहमत का प्रमुख और मोस्ट वांटीट आतंकी मसूद अजहर की मौत की खबर आने के बाद से हिंदुस्तान में जैशने का माहूल है। लेकिन पाकिस्तानी मीडिया ने मसूद की मौत की खबरों को नकार दिया है। हाला कि अभी तक पाकिस्तान की सरकार की तरफ से कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है। सूशना मंत्री फवाद चौधरी से जब मसूद अजहर के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा मुझे अभी इस बारे में कुछ नहीं पता है। गौर्जुलभे के आतंकी संगठन जैशे मोहमद प्रमुक मसूद अजहर की पाकिस्तान में मौत के बारे में सोशल मीडिया पर चल रही खबरों के बारे में भारतिय खूफिय आजेंसियां भी पता लगाने की कोशिश कर रही है। पाकिस्तान के पंजाब प्रांथ में बहावलपुर के रहने वाले अजहर ने साल 2000 में जैशे मोहमद आतंक की संगठन बनाया था। वर्ष 1999 में ततकालीन राजक सरकार ने इंडियन एरलाइन्स के अपरहत विमान IC 814 को छुड़ाने के बदले अजहर को छोड़ दिया था। ऐसे में कुछ और समय का इंतजार करना होगा जोसके बाद ही साफ हो पाएगा कि आतंक का आका जिन्दा है या फिर खांक में दफन हो चुका है। ब्यूरो रिपोर्ट आनसी 24 नियोज मच्छी प्रदेश